दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे MP teacher requirement MP TET Varg 3 प्राथमिक शिक्षक ऑनलाइन Profile Registration किस प्रकार से करेंगे और अपने डॉक्यूमेंट किस प्रकार से अपलोड करना है। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप प्राथमिक शिक्षक के लिए अपना Profile Registration और अपने डॉक्यूमेंट किस प्रकार से अपलोड करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर TRC की ये ऑफिशियल साइट खोल लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको गूगल में टाइप करेंगे TRC, एंटर करेंगे। फिर यहाँ पर टीचर रिक्वायरमेंट काउंसलिंग इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको प्राथमिक शिक्षक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने ये इंस्ट्रक्शन आएंगे, इनको सबको पढ़ लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राथमिक शिक्षक प्राप्ति चयन सूची 28 दिसंबर बाईस दो हज़ार बाईस और यहाँ पर दस दस्तावेज अपलोड। यहाँ पर दोस्तों आपके जो दस्तावेज है 29 दिसंबर 2022 से स्टार्ट है। आप इसे 4 जनवरी 2023 तक अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इसके जो नोटिफिकेशन है यहाँ पर आप चाहो तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको कैंडिडेट साइन अप कर लेना है, इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा, यूज़र लॉगिन पेज। अगर आपने पहले से लो यूज़र आईडी बना रखा है तो यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। अब अगर प्रोफाइल पंजीकरण नहीं किया है तो यहाँ पर साइन अप, यहाँ पर साइन अप का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्राथमिक शिक्षक सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में अपना रोल नंबर डालेंगे और यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद में यहाँ पर आपको ईमेल पे ओटीपी चाहिए या मोबाइल पे, तो मोबाइल पे करेंगे। इस तरीके से ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर आपके नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी को यहाँ पर डालना है और प्रोसीड बटन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों प्राथमिक शिक्षक वाले ऑप्शन पर फिर से जाना है, फिर कैंडिडेट लॉगिन पेज पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपके सामने ये इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप जनजातीय कार्य विभाग मध्य प्रदेश ट्रिबल क्लिक here और लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश डीपीआई यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आपका जो डेटाबेस है वो इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको सर्वप्रथम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डिस्ट्रिक्ट पर क्लिक करना है यहाँ पर। उसके बाद में यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डिस्ट्रिक्ट इस लिस्ट में से सेलेक्ट कर लेना है। आपको कहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है वो सेलेक्ट करें।
फिर आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डिस्ट्रिक्ट है वो यहाँ पर नीचे साइड में आप देख सकते हैं सेव हो जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट, जैसे ही आप डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपके सामने जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड होना है उसकी लिस्ट ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको एक दो तीन चार पाँच छः छः डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिए हुए हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक नंबर पर डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए आपको यहाँ पर टेंथ की मार्कशीट अपलोड करना है और यहाँ पर डीए आपके पास में डीए डीएलएड है या बीएड या BElEd four year all year और ऑल सेमेस्टर मार्कशीट, तो यहाँ पर आपको सारी जो मार्कशीट है सारे सेमेस्टर की वो पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, आपका डीएलएड है, बीएड है, बीएलएड फोर ईयर वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर तीन नंबर पे under graduate all semester marksheet upload करना है। यहाँ पर MP डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड करना है। यहाँ पर category EWS certificate upload करना है। यहाँ पर अगर आपका नाम चेंज है, notary certificate in case of surname change, और अगर आपकी शादी हो गई है, सरनेम चेंज है तो आपको नोटरी बनवा के यहाँ पर अपलोड करना है। आपके जो डॉक्यूमेंट्स है उसका साइज़ यहाँ पर देख सकते हैं। कृपया दस्तावेज को पीडीएफ फॉर्मेट में 30 केबी से 400 केबी के अंदर ही आपका जो फाइल साइज़ है वो रहेगा। यहाँ पर प्राथमिक शिक्षक के पदों पर नियोजन अंतर्गत दस्तावेजों को अपलोड करने के संबंध में अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वे जन्मतिथि संबंधी अभिलेख, दसवीं की अंकसूची, शैक्षणिक योग्यता, बारहवीं की अंकसूची, स्नातक संबंधित विषय समूह, उत्तीर्ण की अंकसूची एवं शिक्षण प्रशिक्षण योग्यता, बीए डीएड जो भी हो वो अपलोड करें। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको जैसे ही आप चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे, फिर अपलोड बटन पर क्लिक करेंगे, इसी प्रकार से यहाँ पर सारे जो डॉक्यूमेंट्स है चॉइस फाइल पर क्लिक करना है। सबसे पहले फाइल अपलोड करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं category EWS certificate uploaded successfully का मैसेज आ जाएगा। आपके जो सारे डॉक्यूमेंट्स है यहाँ पर दोस्तों आपके जो सारे डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड होने के बाद में यहाँ पर व्यू अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पर व्यू का ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप सारे डॉक्यूमेंट्स देख सकते हैं कि आपने क्या अपलोड किया है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ पेज आठ दिखा रहा है, टोटल फी पाँच रुपये। तो यहाँ पर दोस्तों आपको छः डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिए हुए हैं। अगर आप ज़्यादा डॉक्यूमेंट आपके अपलोड होंगे तो एक डॉक्यूमेंट के हिसाब से पाँच रुपये देना पड़ेगा, तो उसकी पेमेंट करना है। तो यहाँ पर इस डब्बे पर टिक करेंगे, उसके बाद में प्रोसीड फॉर रजिस्ट्रेशन। फिर यहाँ पर दोस्तों आप जैसे ही फाइनली अपने डॉक्यूमेंट की आप पेमेंट करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने ट्रांजैक्शन आईडी, ट्रांजैक्शन डेट और ये क्यूआर कोड ओपन हो जाएगा। तो आपको फाइनली पेमेंट कर देना है अगर पेमेंट लग रही है। फिर उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको प्रिंट वाला ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर प्रिंट बटन पर क्लिक करेंगे और इसका प्रिंट आउट निकाल कर सेव करके अपने पास में रख लेना है। अगर आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। अपडेट ईमेल मोबाइल करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर रीप्रिंट डॉक्यूमेंट अपलोड रिसिप्ट, अगर दोबारा से डॉक्यूमेंट रीप्रिंट दोबारा से डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप MP TET Varg 3 2022 के लिए अपना Profile Registration और अपने डॉक्यूमेंट आसानी से घर बैठे अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे आने वाली लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।